अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि कैसे एक bhatije ने दौलत के लालच में अपने चाचा का कत्ल कर दिया। उसके बाद उस bhatije के साथ जो हुआ, जिसे देखकर सभी लोग हैरान रह गए। आपसे गुजारिश है कि इस video को आखिर तक जरूर देखिएगा और video लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए देखते हैं ये video. दोस्तों, बनी इज़राइल में एक शख्स बहुत मालदार था जिसका नाम आमिल बताया जाता है। उसकी कोई नरीना औलाद नहीं थी, सिर्फ एक लड़की थी और एक भतीजा था। bhatije ने जब देखा कि बूढ़ा तो मरता ही नहीं है, तो उसने विरासत के लालच में सोचा कि क्यों ना मैं ही इसे मार डालूं और इसकी लड़की से भी निकाह कर लूं और कातिल की तोहमत दूसरों पर रखकर वसीयत भी वसूल कर लूं और मकतूल के माल का मालिक भी बन जाऊं। इस शैतानी ख्याल में वो पुख्ता हो गया और मौका पाकर अपने चाचा को उसने कत्ल कर डाला। बनी इज़राइल के अच्छे लोग इन दो कौमों के झगड़े और बखेड़ों से तंग आकर यकसू होकर उनसे अलग एक और शहर में रहने लगे और शाम को अपने किले का फाटक बंद कर लिया करते थे। उस bhatije ने अपने चाचा की लाश को ले जाकर उस किला के फाटक के सामने डाल दिया और यहां आकर अपने चाचा को ढूंढने लगा। फिर उसने दुहाई मचा दी कि मेरे चाचा को किसी ने मार डाला है। आखिरकार उन किला वालों पर तोहमत लगाकर उनसे दैयत का रुपया वो तलब करने लगा। उन्होंने इस कत्ल से और उसके इल्म से बिल्कुल इनकार किया, लेकिन ये अड़ गया और यहां तक कि अपने साथियों को लेकर उनसे लड़ाई करने पर तुल गया। ये लोग जाकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और वाकया अर्ज किया कि या नबी अल्लाह, ये शख्स खामखा हम पर एक कत्ल की तोहमत लगा रहा है, हालांकि हम मरिज़मा हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि वहां से वही नाजिल हुई कि इनसे कहो कि गाय ज़िबा करे। उन्होंने कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, कहाँ कातिल की तहकीक और कहाँ आप गाय के ज़िबा का हुक्म दे रहे हैं? क्या आप हमसे मजाक करते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि औज़ु बिल्लाह, अल्लाह के अहकामात पर मजाक जाहिलों का काम है, अल्लाह ताला का यही हुक्म है। अब अगर ये लोग जाकर किसी गाय को ज़िबा कर देते तो काफ़ी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाज़ा खोल दिया और कहा कि वो गाय कैसी होनी चाहिए। इस पर हुक्म हुआ कि वो ना तो बूढ़ी होनी चाहिए, ना ही कम उम्र और ना ही जवान उम्र की हो। उन्होंने कहा कि हजरत, ऐसी गाय तो बहुत है, ये बयान फरमाइए कि उसका रंग क्या है। वहीं उतरी कहा कि उसका रंग बिल्कुल साफ जर्दी माल है और बाहर देखने वालों की आंखों में उतर जाती है। फिर कहने लगे कि हजरत, ऐसी गाय भी बहुत सी है, कोई और मुमताज वस्फ बताए। वही नाजिल हुई कि वो कभी हल में नहीं जोती गई, खेतों को पानी नहीं पिलाया, हर ऐब से पाक है, यकरंगी है, कोई दाग धब्बा नहीं। जैसे जैसे वो सवालात बढ़ाते गए, हुक्म में सख्ती होती गई। अब वो ऐसी गाय ढूंढने को निकले तो वो सिर्फ एक लड़के के पास मिली और ये बच्चा अपने माँ बाप का निहायत फरमाबरदार था। एक मर्तबा जब उसका बेटा सोया हुआ था और नकदी वाली पेटी की कुंजी उसके सिरहाने थी, एक सौदागर एक कीमती हीरा बेचता हुआ आया और कहने लगा कि मैं इसे बेचना चाहता हूँ। लड़के ने कहा कि मैं खरीदूंगा। कीमत सत्तर हजार तय हुई। लड़के ने कहा कि जरा ठहरो, अब मेरे वालिद जागेंगे तो मैं उनसे कुंजी लेकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। उसने कहा कि अभी दे दो तो दस हजार कम कर देता हूं। उसने कहा कि नहीं हजरत, मैं अपने वालिद को नहीं जगाऊंगा, तुम अगर ठहर जाओ तो मैं बजाय सत्तर हजार के अस्सी हजार दूंगा। यूं ही उधर से कमी और इधर से ज्यादती होना शुरू होती है। यहां तक कि ताजीर तीस हजार कीमत लगा देता है कि अगर तुम जगा कर मुझे रुपया दे दो तो मैं तीस हजार में देता हूं। लड़का कहता है कि अगर तुम ठहर जाओ या ठहर कर आओ, जब मेरे वालिद जाग जाए तो मैं तुम्हें एक लाख दूंगा। आखिर वो नाराज होकर अपना हीरा वापस लेकर चला गया। बाप की इस बुजुर्गी के एहसास और उनके आराम पहुंचाने की कोशिश करने और उनका अदब एहतराम करने से परवरदिगार उस लड़के से खुश हो जाता है और उसे ये गाय अता फरमाते हैं। तफसीर खाजिम में मजीद ये बयान किया गया है कि उस लड़के का बाप बनी इसराइल का एक बहुत ही नेक और साले बुजुर्ग था और उनका एक ही बच्चा था जो नाबालिग था और उनके पास फ़कत एक गाय की बछिया थी। उस बुजुर्ग ने अपनी वफात के करीब उस बछिया को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास ये कहकर छोड़ दिया कि अल्लाह इस बछिए को उस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूं जब तक कि मेरा बच्चा बालिग हो जाए। इसके बाद उन बुजुर्ग की वफात हो गई और बच्चिया चंद दिनों में बड़ी होकर दरमियानी उम्र की हो गई और बच्चा जवान होकर अपनी माँ का बहुत ही फरमाबरदार और इंतहाई नेकोकार हो गया। उसने अपनी रात को तीन हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में सोता था, एक हिस्से में इबादत करता था और एक हिस्से में अपनी माँ की खिदमत करता था। और रोजाना सुबह जंगल से लकड़ियां काट कर लाता और उनको फरोख्त करके एक तिहाई रकम सदका कर देता, एक तिहाई अपनी जात पर खर्च करता और एक तिहाई रकम अपनी वालिदा को देता। एक दिन उसकी वालिदा ने कहा कि ऐ नूरे नजर, तेरे बाप ने तेरे लिए फला जंगल में खुदा के नाम पर एक बछड़ी छोड़ी थी, वो तो अब जवान भी हो गई होगी। अल्लाह ताला से दुआ करो कि वो तुझे अता फरमाए और तू उसे जंगल से ले आ। दोस्तों, video पसंद आ रही हो तो इस video को लाइक करते रहे। लड़का जंगल में गया और उस गाय को जंगल में देखा और वालिदा की बताई हुई अलामतें उसने पाई और उसको अल्लाह ताला की कसम देकर बुलाया तो वह हाजिर हो गई। वो जवान उस गाय को वालिदा की खिदमत में लाया। वालिदा ने बाजार में जाकर तीन दिनार पर फरोख्त करने का हुक्म दिया और ये शर्त की कि सौदा होने पर उसकी इजाजत हासिल की जाए। उस जमाने में गाय की कीमत उन एतराफ में तीन दिनार ही थी। नौजवान जब उस गाय को बाजार में लाया तो एक फरिश्ता खरीदार की सूरत में आया और उसने गाय की कीमत छह दिनार लगा दी, लेकिन शर्त यह रखी कि नौजवान अपनी वालिदा से इजाजत नहीं लेगा। नौजवान ने यह मंजूर ना किया और वालिदा से वो तमाम किस्सा कहा। उसकी वालिदा ने छह दिनार कीमत मंजूर करने की तो इजाजत दे दी, मगर बेचने में फिर दोबारा अपनी मर्जी दरफियात करने की शर्त लगा दी। नौजवान फिर बाजार में आया और उस मर्तबा फरिश्ते ने बारह दिनार कीमत लगाई और कहा कि वालिदा की इजाज़त पर मौकूफ़ ना रखो, लेकिन नौजवान न माना और वालिदा को इत्तला दी। वो साहिब फरास औरत समझ गई कि ये खरीदार नहीं, कोई फरिश्ता है जो आजमाइश के लिए आया है। बेटे से कहा कि अब की मर्तबा उस खरीदार से ये कहना कि आप हमें इस गाय की फरोख्त करने का हुक्म देते हैं या नहीं। लड़के ने यही कहा तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि अभी इसको रोके रहो, इसे बनी इज़राइल खरीदने आए तो इसकी कीमत ये मुकर्रर करना कि इसके खाल में सोना भर दिया जाए। नौजवान गाय को घर लाया और जब बनी इज़राइल जुस्तजू करते हुए उसके मकान पर पहुंचे तो यही कीमत तय की गई और हजरत मूसा सल्लल्लाहु वसल्लम की जमानत पर वो गाय बनी इज़राइल के सुपुर्द कर दी गई। जब बनी इज़राइल इस किस्म की गाय ढूंढने निकलते हैं तो सिवा उस लड़के के और किसी के पास उस तरह की गाय नहीं होती है। उससे कहते हैं कि इस गाय के बदले दो गाय ले लो, लेकिन ये इनकार करता है। फिर कहते हैं कि तीन ले लो, चार ले लो, लेकिन ये राजी नहीं होता। दस तक कहते हैं मगर फिर भी नहीं मानता। ये आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से शिकायत करते हैं और आप फरमाते हैं कि जो ये मांगे इसे दे दो और इसे राजी करके गाय खरीद लो। आखिरकार गाय के वजन के बराबर सोना दिया गया और तब जाकर उसने अपनी गाय बेची। ये बरकत अल्लाह ने माँ बाप की खिदमत की वजह से उसे अता फरमाई। जब वह बहुत मोहताज था, इसके वालिद का इंतकाल हो गया था और उसकी बेवा माँ गुर्बत और तंगी के दिन बसर कर रही थी। अलगर्ज अब ये गाय खरीदी गई और इसे ज़िबा किया गया और उसके जिस्म का एक टुकड़ा लेकर मकतूल के जिस्म से लगाया गया तो अल्लाह की कुदरत से वो मुर्दा जी उठा। उससे पूछा गया कि तुम्हें किसने कत्ल किया है? उसने कहा कि मेरे bhatije ने, और इसलिए कि वो मेरे माल पर काबिज होना चाहता था और मेरी लड़की से निकाह करना चाहता था। बस इतना कहकर वो फिर से मर गया और कातिल का पता चल गया और बनी इज़राइल में जो जंगो जदाल होने वाली थी वो रुक गई और ये फितना दब गया। उस bhatije को लोगों ने पकड़ लिया और उसकी अय्यारी और मक्कारी खुल गई और उसे उसके बदले में कत्ल कर दिया गया। doston, ये किस्सा मुख्तलिफ अल्फाज से मरवी है। कुरान हकीम फुरकान हबीब में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि और याद करो जब मूसा ने अपने कौम से फरमाया, बेशक अल्लाह तुमको हुक्म देता है कि गाय ज़िबा करो। तो उन्होंने कहा कि क्या आप हमारे साथ मजाक करते हैं? मूसा ने फरमाया कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं कि मैं जाहिलों में से हो जाऊं। उन्होंने कहा कि आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें बता दे कि वो गाय कैसी है। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो एक ऐसी गाय है जो ना तो बूढ़ी है और ना ही बिल्कुल कम उम्र की, बल्कि इन दोनों के दरमियान है। तो वो करो जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें बता दे कि उस गाय का रंग कैसा हो। फरमाया, कहो अल्लाह फरमाता है कि वो पीले रंग की गाय है जिसका रंग बहुत गहरा है। वो गाय देखने वालों को खुशी देती है। उन्होंने कहा कि आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमारे लिए वाज़े तौर पर बयान कर दे कि वो गाय कैसी है, कि बेशक गाय हम पर मुश्तबा हो गई है और अगर अल्लाह चाहेगा तो हम यकीनन राह पाएंगे।
दोस्तों, इस video में बस इतना ही। अल्लाह हाफिज।